अब दोपैर होते होते दिली एरपोर्ट पर हंगामा देखने को मिला जब पवन खेडा को प्लेन से उतार दिया गया उतारने की वज़ा क्या थी रोकने की क्या वज़ा थी अभी तक पूरी तरह से सपश्ट नहीं हुई है एक बार फिर सिधा रुक करते हैं क्योंकि दूसरी जगा हंगामे एक और हो रहा है आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच पूरी रात घमासान चला आज सटकों पर फिर संग्राम दिखाई दे रहा है पल्लवी ओवर टू यू अभी क्या देख पारी है आप वहाँ पे क्या चल रहा है यही मांग कर रहे हैं कि मनीश शिशोदिया फीडबैक यूनिट को लेकर के जिस तरीके से खबर आई है और जिस तरीके से चार्च के आदेश हुए है उसको देखते हुए नैतिक्ता के अधार पर उनकों इसनी पर दे देना चाहिए यहां पर रवी की जैसे फीडबैक यूनिट जो की वो दिल्ली सरकार ने बनाई थी ताकि जो अलग अलग विभाग है जो डिपार्टमेंट है उसमें अगर घाष्टा चार होता है तो उसका नर्ड रखी जा सके लेकिन जिस तरीके से इसको लेकर सवाल उठाएगा और अधिकारी ने जिस तरीके से जो है अलग जी के सामने ये बात रखी कि इसका गलत या वेजा इस्तमान हो रहा है तो इसी के आधार पर कहीं न कहीं है अब सवाल किया जा रहा है कि इसके जर्में राजने ते गलाब लेने की कोशिश जो है तो आम आगदी पार्टी और खार कर्मने शिशोदिया पर भी प्लवी जो तस्वीरे हम देख रहे हैं अभी हम तस्वीरे देख रहे हैं कि कुछ लोग बैरिकेट को क्रॉस करने की कोशिश करने है पिछली रात जो हंगामा हुआ कुर्सियां चली सेब चले बोतल चले वो हमने देखा अभी यहां सुरक्षा को लेकर दिल्ली पुलिस की तरफ से क्या इंतिजाम किये गे हैं ता इस परीके से अभी भी लोग रशाकसी दिखाई पढ़ रही है लेकिन अगर हम सड़क की बात करें तो देखिए पुकता इंतिजाम है पुलिस बल की तरफ से सिर्फ और यहां पर लगाए गये हैं चार पैरिकेटिंग तोड़ दिया गया है आप दूसरे पैरिकेटिंग की आपको मैं दिखाना चाहूंगी कि यह जो है वह आम आदमी पार्टी दफ्तर से कुछ फासलों पर ही है अगर यहां से तोड़ते हैं तो फिर वहां आजाने की कोशिश करेंगे नेकिन उससे पहले यहां पर जो है बहुत थारे यहां प्रबंद किये गए हैं इनको रोपने सिखाई पढ़ रही और साफ मांग है कि मनीश शिशोदिया जो है अपने पंच से इस्तीफा दे दे मेरे साथ बीजेपी के तमाम बड़े देता है आए मैं उनसे बात करने के कोशिश करती हूं कि किस तरीके से आप लोग सदर में जिस तरीके से हंगामा हो रहा है दोलों प रूप से एक बहुत बड़ा पतन है दिल्ली की राजनीती का और अपने विपक्षी पार्टियों का अपने राजनीतिक विरोधियों का जासुसी कराना इसका मतलब दिल्ली सरकार का मोरल स्तर बिल्कुल गिर चुका है और इस कांट के अंदर क्रोड़ों रूपे का घोटा गामा बवाल यही देश की रास्थानी दिल्ली में देखने को मिल रहा है यह दो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर दिल्ली एरपोर्ट की है जहां पर कंग्रेस नेता कंग्रेस प्रवक्ता पवन खेडा को प्लेन से उतार दिया गया खबर यह आई यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं यूस 24